उत्तर प्रदेश के रामपुर से एक बड़ी खबर आ रही है, जहां भारतीय जनता पार्टी के एक नेता ने अपने ही दल के नेताओं पर आरोप लगा दिया। मामला दरअसल यह है कि रामपुर में एक मंदिर विवाद तूल पकड़ा हुआ है। ग्रामीणों का आरोप है कि भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने और स्थानीय बड़े नेताओं की सह पर मंदिर की भूमि को बेच दिया गया। आज हमारी एंकर सीता ठाकुर ने भारतीय जनता पार्टी के पूर्व जिला अध्यक्ष मोहनलाल सैनी से बात की तो मोहनलाल सैनी ने उस वार्ता के दौरान साफ कहा कि ऐसे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की जांच होना चाहिए संपत्ति की, कि आखिरकार उन्होंने किस स्रोत से किस तरह से संपत्ति अर्जित की है, इसकी जांच होना चाहिए। ये मोहनलाल सैनी ने एक अपनी ही पार्टी के लोगों पर बड़ा आरोप लगाया है। मामला है मंदिर की जमीन बेचने का। अभी देखिए एक रिपोर्ट शीतल ठाकुर।
जैसे कि कल खबर प्रसारित हुई थी कि भाजपा के नेताओं पर एक बड़ा आरोप लगा था कि उन्होंने मंदिर की ज़मीन को बेच दिया है। आखिर क्या पूरा माजरा था? क्या भाजपा के नेताओं ने ही वही बेची है ज़मीन? उसी को लेकर आज हम बात करेंगे पूर्व जिला अध्यक्ष मोहन सैनी जी से। उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आखिर क्या पूरा माजरा है, या भाजपा के लोगों को बदनाम करने की साजिश है, या भाजपा के नेताओं ने सच में मंदिर की ज़मीन को बेच दिया है। हमारे साथ मौजूद है सैनी जी। जी सर, सबसे पहले स्वागत है आपका चैनल में। सर, मैं जानना चाहूँगी जैसे कि मंदिर की ज़मीन को भाजपा के नेताओं ने बेच दिया, क्या पूरा मामला है?
ऐसा तीन चार दिन से गांव से कुछ लोग आ रहे थे और लगातार मेरे पास वो आकर ये बता रहे थे कि इन लोगों ने, भाजपा के कुछ नेता हैं वहाँ पर स्थानीय दो तीन लोग भी हैं, उन्होंने ज़मीन को कब्ज़ा कर और वहाँ के स्थानीय लोगों के नाम करा दिया है। वहाँ के पूर्व प्रधान और एक मौजूदा प्रधान के परिवार से हैं, उनके नाम कराकर उसमें से चार रजिस्ट्रियाँ अब तक हो चुकी हैं। और ये ज़मीन जहाँ तक मैं देखता हूँ, जब से मैंने जन्म लिया है तो मैं भी उस क्षेत्र का रहने वाला हूँ, मंदिर ही बना था, वो ज़मीन अब तक खाली पड़ी है, अगर आपने देखा होगा तो। तो लोगों में इस चीज़ को लेकर बहुत रोष है कि भाजपा के लोग अगर इसमें शामिल हैं तो उन पर ज़रूर कार्रवाई होना चाहिए, चाहे मेरे परिवार का हो, मेरी पार्टी से जुड़ा हुआ कोई व्यक्ति यदि इसमें संलिप्त है तो उसके खिलाफ संगठन और संवैधानिक कार्रवाई ज़रूर होना चाहिए।
तो आप कहना चाह रहे हैं कि इसमें भाजपा के कहीं ना कहीं भाजपा के लोग मौजूद हैं?
बिल्कुल, कुछ लोगों का वर्चस्व वहाँ पर है जो इन चीज़ों में शामिल हैं, चाहे वो राशन की दुकानों में शामिल रहे हों, और भी कई सारे कार्य ऐसे चल रहे हैं चमरुआ विधानसभा में, जिनमें पहले भी खनन माफियाओं में आपने देखा होगा, खनन से वो लोग जुड़े रहे थे, खनन में भी उनका नाम पूर्व अध्यक्ष के साथ जोड़ा गया था। तो इसलिए उन लोगों का स्वभाव है ऐसे कामों को करना। मैं समझता हूँ इसकी संगठन स्तर पर जांच होनी चाहिए और सख्त कार्रवाई होना चाहिए।
तो दिन पर दिन भाजपा की, जैसे भाजपा सरकार है तो वही भाजपा के नेता बिगड़ते जा रहे हैं, उनकी गुंडागर्दी भी चरम सीमा पर बढ़ती जा रही है, क्या कहेंगे?
कहीं ना कहीं संगठन की निरंकुशता है, संगठन का कंट्रोल नहीं है इन पदाधिकारियों पर। अगर संगठन वास्तव में कंट्रोल रखना चाहता है तो जैसा कल जिलाध्यक्ष जी ने एक सोशल मीडिया पे एक वायरल किया है पत्र, तो मैं कहता हूँ उन्हें खुलकर लोगों के साथ बैठना चाहिए, खौद पर जाना चाहिए, लोगों के साथ बैठकर जांच कराने का प्रयास करना चाहिए, अधिकारियों को बुलाकर मौके पर जांच कराना चाहिए और ऐसे कार्य कार्यकर्ताओं को तुरंत निलंबित किया जाए जो इसमें संलिप्त है।
सर, आप भी भाजपा में रह चुके हैं, आपने भी भाजपा की कमान संभाली, लेकिन आपके रहते हुए कभी कुछ ऐसा देखने को नहीं मिला। आज पूर्व में आप जो वर्तमान में हैं उनके साथ जो लोग भाजपा के नेता ऐसा व्यवहार कर रहे हैं, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी दीनदयाल उपाध्याय, श्याम प्रसाद मुखर्जी और भारत की संस्कृति से जुड़ी हुई पार्टी है। हम लोग संस्कार को लेकर ही पार्टी में आगे चल रहे हैं। हमसे पहले बहुत से लोगों ने पार्टी के लिए त्याग और बलिदान किया है, तो उनके संस्कारों को लेकर चलना हमारी जिम्मेदारी बनती है। यदि किसी भी स्तर पर चूक होती है तो वास्तव में जवाबदेही है संगठन की और संगठन के ऐसे लोगों की जो संगठन के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। हम हमेशा ईमानदारी से संगठन के साथ खड़े रहेंगे और किसी भी ऐसे व्यक्ति को जो संगठन को नुकसान पहुंचाएगा उसको बख्शा नहीं जाना चाहिए किसी भी स्तर पर।
तो फिर सर कहीं ना कहीं तो भाजपा सरकार भी इनसे मिली हुई है।
नहीं, सरकार नहीं, स्थानीय प्रशासन की साठगांठ है। मुझे लगता है प्रशासन के कुछ लोग जरूर शामिल हैं इसमें, जो मिलजुल कर ये सब कुछ करा रहे हैं।
ये तो पहले से चलता आ रहा है सर, लेकिन अभी भी प्रशासन ने कमर नहीं कसी अपनी।
नहीं, हम इस, इस लड़ाई को लड़ेंगे और प्रशासन अगर किसी भी स्तर पर ऐसे धार्मिक उन्मादों को भड़काने में अगर संलिप्त पाया जाता है या भ्रष्टाचार में संलिप्त पाया जाता है तो संगठन की और स्थानीय प्रशासन की शिकायत उच्च स्तर पर की जाएगी।
बहरहाल मंदिर वाली जो जगह थी, जो कि नेताओं का नेताओं पे आरोप लगा था कि नेताओं ने बेच दी है, अब उस पर क्या रहेगा?
मैं समझता हूँ ये लोग अपना पल्ला झाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। शायद आप पिछले जब से संगठन में देख रहे हैं, एक पूरा एक नेक्सस सा बन गया है इन लोगों का। एक संगठन में ऐसे लोग हैं जो मिलजुल कर इन कामों को कर रहे हैं। चार छः लोग हैं संगठन में जो आपने देखे होंगे, इकट्ठा रहते हैं, इकट्ठा रहकर इन सब चीज़ों में संलिप्त रहते हैं। लोग सब जानते हैं, चेहरे भी दिखते हैं, फ़ोटो भी आपने देखे होंगे रोज़ बरोज़ मीडिया में। तो मैं समझता हूँ उनकी संज्ञा, उनको संज्ञान लेना चाहिए और उनकी संपत्ति की जांच कराना चाहिए त्वरित तौर पर।
ये तो हमारे साथ पूर्व जिला अध्यक्ष जिन्होंने बताया कि कुछ ऐसे चेहरे हैं भाजपा में जो भाजपा की छवि को धूमिल करने का काम कर रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उनकी जांच होनी चाहिए, ताकि ऐसे भाजपा में नेता जो आए हुए हैं भाजपा की छवि को धूमिल ना कर सके। मेरे सहयोगी साथ मैं शीतल ठाकुर, Ruhelkhand Samachar, Rampur.